आजमगढ़ यूनिवर्सिटी के B A B S C B com के सेकेंड फोर्थ सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं फाइनली 10 मई तक संपन्न करा ली गई हैं। 10 मई तक सभी छात्रों की परीक्षाएं हो चुकी हैं सेकेंड फोर्थ सेमेस्टर की। अब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट जानना भी चाह रहे होंगे, कमेंट भी कर रहे हैं कि आप सर परीक्षाएं तो हो चुकी हैं 10 मई तक, result कब तक आएगा? क्योंकि परीक्षा देने के बाद सबके मन में एक ही क्वेश्चन रहता है कि result कब तक आएगा। तो इसके बारे में हम जानकारी देने वाले हैं कि कितने दिन के बाद result आता है और कब तक आएगा आजमगढ़ यूनिवर्सिटी में आप सभी का जो result है। तो ध्यान से सुन लीजिएगा B A B S C B com के सेकेंड और फोर्थ सेमेस्टर वाले स्टूडेंट, और साथ साथ में सिक्स वाले भी सुन लीजिए। सिक्स वाले के भी एक दो परीक्षाएं रह गई हैं, ठीक है, हालांकि वो भी हो ही जाएंगी अभी दो चार दिन में, ठीक है, दो परीक्षाएं रह गई हैं बस। तो ध्यान से सुन लीजिएगा, आप सभी का जो result है, जो नियम कानून है, सिस्टम है यूनिवर्सिटी का, वो है 45 से 60 दिन का। 45 जिस दिन भी परीक्षाएं आप सभी की हो जाती हैं, लास्ट पेपर रहता है, उसके जस्ट 45 से 60 दिन के बीच ही आप सभी का result घोषित कर दिया जाता है। दो चार दिन आगे पीछे हो जाता है, पहले नहीं आता, बाद ही होता, लेट ही होता है, ठीक है। ये डिपेंड करता है अलग-अलग यूनिवर्सिटी के ऊपर कि कौन सी यूनिवर्सिटी काम फास्ट कर रही है। तो आपका 10 मई के हिसाब से आपको कम से कम वेट करना पड़ेगा। 10 मई से एक महीने लेते जून और प्लस आपको वही जुलाई, यानी कि आपका जो result है जुलाई में घोषित किया जाएगा। आजमगढ़ यूनिवर्सिटी के जो भी B A B S C B com के सेकेंड फोर्थ व सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, उनका result जुलाई में आएगा। जैसे भी result आएगा हम आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन कर देंगे। इसलिए अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सबसे पहले आपको अपडेट मिलती रहे, क्योंकि जैसे भी result की कोई अपडेट आएगी हम डायरेक्ट यूनिवर्सिटी से कॉन्टैक्ट करके आप लोगों को लाइव प्रूफ के साथ भी बताएंगे अगर result लेट होता है या फिर आता है। किसी भी प्रकार की अगर कोई भी अपडेट चाहिए तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें। मिलते हैं और एक और नए वीडियो में। जय हिंद।